नमस्कार आप देख रहे हैं के लांचल टाइम्स और मैं हूँ आपके साथ सपना ठाकुड़े रुख करते खास खबर की ओर लोकसभा चुनाओं के मदे नजर जार्खंट भाजपा के प्रभारी लक्ष्मी कांद भाजपे और भाजपा के प्रदेश अध्याक्ष बाबुलाल मरांडी ने सुमवार कुराची के हर्मु रोड इस्थेत मारू टावर में भाजपा के मीडिया सेंटर का उद्गाटन किया और साथ ही सभी ने भरोसा जताया कि भाजपा का संकल और मोदी की गैरेंटी पर जार्खंट के लोग भी चुनाओं में भरोसा जताएंगे मीडिया सेंटर के उद्गाटन के मौके पर बड़ी संख्या में पार्टी के नेता और कारीकर्टा मौजूद रहे और इस दौरान प्रदेश बाबुलाल मरांडी ने प्रेस को संबोधित करते वे भाजपा के घोशना पत्र पर अपनी बात रखी उन्होंने कहा कि भार्ट्री रंता पार्टी ने जो संकल पत्र जारी किया वो भाजपा का नहीं बलकि पूरे देशवासियों का संकल पत्र है जिसे पूरा करना है तो वही लक्ष्मी कांद वाजपेई ने कहा कि मोधी की गैरेंटी का मतलब है मोधी की कार्य पद्दती जो यहीं हमारे जितने भी विरासात है धार्मिक और सांस्कुर्टिक जो केंद्र है, उन सब को विक्षित करना, यूकि भारत की तो वही पाचान है, भारतियों की वही पाचान है, पाजोध्या की, कासे की, हम सब लोग को पता है, उसी प्रकार के जारखन में भी बहुत सारे आईसी जगा है जो ट्राइबल के भी बहुत सारे जगा है सांस्कृतिक या धार्मिक अस्थाल है उनको भी विक्षित करना उनको भी सुरच्छित करना और साथ-साथ आपने यहां देख रहे हैं कि 2021 में राष्टिय गौरब दिवस 15 नौंबर को देश के प्रधान मंत्री नरिंदर मौदीजी ने वोशित किया था लगिन 2025 भगवान बिर्सा मुंडाजी के तेड़ सो वर्स जाइंती ने तेड़ सो साल पूरा हो रहा है उनके जन्म जाइंती का अब पूरी वर्स देश भर में गौरब वर्स के रूप में मनाये जाएगा दास लाग तो विडियो के माध्यम से जो अनि विडियो बना करके लोगों ने बेचा तो आपने आपने आप समझ सकते हो चार लाग लोगों ने जो नामों एब पर लोगों ने डाल करके सुझाव देजा बार्ती जनता पार्टे ने जो संकल पत्र जारी किया मैं वो भार्ती जनता पार्टए कि बल्के देशराश्यों का यह संकल पत्र बाद हमने उसमें जो जो चीज़ां पूरी की है उटा टाको reclata था और अब 15 लाख लोगों के सजेशन साम आने के बाद आदने राजना सिंग जी के अत्रक्स्ता में बनी कमेटी ने इसको कंपाइल करके अगले पांस साल का हमारा काम का एजेंडा भेज दित्यार हुआ है और इसका नाम मोदी की गारंटी इसलिए रखा गया है कि आदने मो आज आपके सामने आदर ने देख जी रखेंगे मुझे तितना ही कहना था ऐसे तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहें के लांचल टाइम्स